नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। बात करेंगे आज हम लोग मुगल सीरीज में थोड़ा हटके है सूर्यवंश की। अभी तक हम लोगों ने बाबर और हुमायूं को अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और सभी वीडियोस का जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। डिजिटल बोर्ड से बेहतर कंटेंट मिलेगा, कम समय मिलेगा, तो रिवीजन के तौर पर इसे आप ज़रूर देखें। तो बात करेंगे आज हम लोग सूर्यवंश की। देखिए कहता है कि सूर्यवंश की स्थापना शेरशाह सूरी ने की थी। सूर्यवंश की स्थापना किसने की थी? शेरशाह सूरी ने। आगे कहता है कि शेरशाह सूरी के बचपन का नाम फरीद खान था। कई दफ़ा पूछा गया है शेरशाह सूरी के बचपन का नाम क्या था दोस्तों? फरीद खान। फरीद खान। शेरशाह सूरी का जन्म पंजाब के होशियारपुर में हुआ था। शेरशाह सूरी का जन्म होशियारपुर में हुआ था। कहाँ पर है? पंजाब में। क्लियर है। कहता है कि फरीद को मतलब शेरशाह सूरी को शेर की शेर खां की उपाधि बिहार शासक बुहार खां लुहानी ने दी थी। कई दफ़ा ये सवाल पूछा गया है। सवाल अगर हमसे पूछ ले कि शेरशाह सूरी को शेर खां की उपाधि किसने दी थी, तो बुहार खां लुहानी ने। कहता है शेरशाह सूरी ने अपने शासनकाल में शेरशाह सूरी मार्ग बनवाया। यह सड़क जो है बंगाल से पेशावर तक जाता था। ठीक है, बंगाल से पेशावर तक जाता था और इस सड़क के किनारे सराय मतलब रेस्ट करने के लिए और कोश मीनार, कोश मीनार रोड पर जो आप इस तरह देखते हैं इतना किलोमीटर, ये शेरशाह सूरी ने स्टार्ट करवाया था। वर्तमान में इस सड़क को जीटी रोड कहा जाता है, जो कि अमृतसर से कलकत्ता तक है फिलहाल वर्तमान में, एट प्रेजेंट। क्लियर है। कहता है कि शेरशाह सूरी ने चांदी सिक्के की मुद्रा रुपया एवं तांबे का दाम चलवाया था। बहुत इंपॉर्टेंट, कई दफ़ा पूछा गया है। बात करें दाम और रुपया का अनुपात तो चौंसठ अनुपात एक था। क्लियर है। रुपया किसने चलवाया था? शेरशाह सूरी ने। दाम शेरशाह सूरी ने, अनुपात चौंसठ अनुपात एक। कहता है रोहतासगढ़ का किला एवं किला एक कोहना, बहुत इंपॉर्टेंट है। रोहतासगढ़ का किला कई दफ़ा एग्जाम में पूछा गया है। रोहतासगढ़ का किला एवं किला एक कोहना का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। सवाल अगर हमसे पूछ ले किला एक कोहना का निर्माण किसने करवाया? शेरशाह सूरी ने। सवाल अगर हमसे पूछ ले रोहतासगढ़ का किला का निर्माण किसने करवाया था? शेरशाह सूरी ने। कहता है कि शेरशाह सूरी ने पहले हजरत आला की उपाधि ली। पहले किसकी उपाधि ली? हजरत आला की। उसके बाद सुल्तान की उपाधि धारण की थी। शेरशाह सूरी ने डाक सेवा का प्रचलन शुरू किया था। डाक सेवा का प्रचलन किसने शुरू किया? शेरशाह सूरी ने। ध्यान रखना है, डाक सेवा का प्रचलन किसने शुरू किया था? शेरशाह सूरी ने। रुपया भी इसी ने चलाया था।
अलाउद्दीन खिलजी द्वारा शुरू की गई हुलिया एवं दाग प्रथा को शेरशाह सूरी ने अपनाया या आगे बढ़ाया। तो इससे एक बात आप ध्यान में रखें कि हुलिया एवं दाग प्रथा किसने स्टार्ट किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। कबूलियत तथा पट्टा प्रथा की शुरुआत शेरशाह सूरी ने की थी। सवाल अगर हमसे पूछ ले कि पट्टा प्रथा की शुरुआत किसने की थी? शेरशाह सूरी ने। आगे इसके अलावा कहता है दिल्ली का पुराना किला, कई दफ़ा पूछा गया है, दिल्ली का पुराना किला किसने बनवाया था? शेरशाह सूरी ने। दिल्ली का पुराना किला, रोहतासगढ़ का किला, किला ए कोना, ये सब जो है शेरशाह सूरी ने ही बनवाया था। कहता है कि पाटलिपुत्र का नाम पटना ये शेरशाह सूरी ने किया था। शेरशाह सूरी ने सीधे रैयतों से मालगुजारी वसूल करने की प्रथा स्टार्ट की थी। ध्यान रखें, सीधे मालगुजारी वसूल जो है रैयतों से वसूलने की प्रथा स्टार्ट की थी शेरशाह सूरी ने। शेरशाह सूरी का मकबरा बिहार के सासाराम में है। सासाराम का जो मकबरा है हिंदी तथा ईरानी वास्तुकला का समन्वय का प्रथम उदाहरण है। लगा लीजिए इंपॉर्टेंट में स्टार, कई दफ़ा अच्छे एग्जामों में पूछा गया है। सवाल अगर हमसे पूछ ले कि हिंदी तथा ईरानी वास्तुकला के समन्वय का प्रथम उदाहरण है डैश, हुमायूं का मकबरा, फलना का मकबरा, तो ध्यान रखना है सासाराम का मकबरा, मतलब शेरशाह सूरी का मकबरा। कहता है कि कालिंजर अभियान के दौरान उक्का उक्का नामक अस्त्र चलाने के तो क्रम में चलाने के दौरान शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई थी। सवाल पूछा गया है कि किस अस्त्र को चलाने के कारण या चलाते समय शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई थी? उक्का। और शेरशाह सूरी ने कहा था कि एक मुट्ठी भर बाजरे के कारण मैंने साम्राज्य खो दिया था। शेरशाह सूरी के उत्तराधिकारियों की बात करें तो ये है इस्लाम शाह सूरी, आदिल शाह सूरी, इसी का दीवान था हेमू, फिर आया सिकंदर सूरी, इसी को हुमायूं ने हराया था, जो कि हम लोगों ने पढ़ा भी था सरहिंद के युद्ध में 1555 में। क्लियर है? तो शेरशाह सूरी के बारे में इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ध्यान में रखना है कि रुपया, दाम, डाक व्यवस्था, कबूलियत, पट्टा प्रथा, फिर आपको ध्यान में रखना है कि जीटी रोड कहाँ से कहाँ तक, वर्तमान में कहाँ से कहाँ तक है, इसको उपाधि किसने दी थी, इसका मकबरा कहाँ पर है, जन्म कहाँ हुआ था। ये बेसिक चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ एक और फैक्ट देख लीजिए, बरीद ए मुमालिक गुप्तचर विभाग के प्रमुख को कहते थे बरीद ए मुमालिक। तो दोस्तों ये था शेरशाह सूरी, उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, धन्यवाद।